अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. आप देख रहे हैं Kitchen With Esha YouTube channel. तो आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी मलाई बोटी। बहुत ही इजी है और मज़े की भी बनती है और इसके इंग्रेडिएंट्स इतने आसान है कि आप इजीली घर में बना सकते हैं। चलें जी, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें ताकि कोई भी स्टेप मिस ना हो। तो जी यहाँ पे सबसे पहले आपने लेना है नमक वन टेबलस्पून और काली मिर्च आपने लेनी है वन टेबलस्पून, सफ़ेद वाली मिर्च लेनी है पिसी हुई हाफ़ टेबलस्पून, ज़ीरा पाउडर चाहिए आपको वन टेबलस्पून और पिसा हुआ धनिया पाउडर चाहिए आपको वन टेबलस्पून और चार से पाँच आपको सब्ज़ मिर्चें चाहिए और जिससे आप काट के रख लें, बाद में आपने इसे पीसना है। उसके बाद आपको चाहिए दही एक कप, यहाँ पे आप इसे पहले ही फेंट के रख लें और एक कप आपको फ़्रेश क्रीम चाहिए, दोनों की क्वांटिटी सेम है। और यहाँ पे आपको थ्री टेबलस्पून चाहिए धनिया और उसके बाद आपको चाहिए यहाँ पे चिकन एक किलो। ये सारे मसाले एक किलो के हिसाब से हैं। और चिकन जो है आपने ब्रेस्ट पीस लेना है बोनलेस और उसको जो है आपने नॉर्मल पीसेस में कटवा लेना है, ना बहुत ज़्यादा छोटे हों और ना ही बहुत ज़्यादा बड़े हों। और अगर आप चिकन की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर रहे हैं तो आपने सारी चीज़ों की क्वांटिटी भी कम और ज़्यादा करनी है और आप इसमें नमक और मिर्चें जो हैं वो अपने हिसाब से कम और ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको सब्ज़ मिर्च थोड़ी सी ज़्यादा पसंद है तो आप उसे ज़्यादा कर सकते हैं, अगर आपको कम पसंद है आप, आप कम भी कर सकते हैं। तो अब आपने मैरिनेशन तैयार करनी है, जिसके लिए आपने एक बाउल लेना और बाउल के अंदर दही और क्रीम ऐड करने के बाद तमाम वो स्पाइसेस इसी में ऐड कर देने हैं जो मैंने आपको अभी बताए हैं। और इन स्पाइसेस को ऐड करने के बाद आपने सब्ज़ मिर्चें और धनिया को अच्छे से पीस लेना है एक साथ ही। और पीसने के बाद जब वो एक थिक सा पेस्ट बन जाएगा, आपने वो पेस्ट इसके अंदर ऐड करना है ताकि जो सब्ज़ मिर्चें हैं वो उसका अच्छा सा जायका है और इसमें क्रीम सब्ज़ मिर्चों का और धनिया का बहुत ही अच्छा जायका आता है, बहुत ही मज़े का बनता है। यहाँ पे मैरिनेशन बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अब आप इसके अंदर जो है चिकन ऐड कर दें और जैसे ही अब आप इसके अंदर चिकन ऐड करेंगे तो फिर आपने उसे अच्छे से मिक्स करना है। तो मैं यहाँ पे सारा चिकन ऐड कर चुकी हूँ मैरिनेशन में। आपने इसे अच्छे से मिक्स करना है और मैरिनेशन टाइम आप दो से तीन घंटे भी दे सकते हैं और आप ओवरनाइट के लिए भी फ्रिज में रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे ओवरनाइट के लिए फ्रिज में रखा है ताकि इसमें जो है मसाले अच्छे से चिकन के अंदर तक चले जाएं। अगर आपके पास टाइम कम है तो आप दो से तीन घंटे भी दे सकते हैं। अगर आपके पास टाइम ज़्यादा है तो आप ओवरनाइट भी फ्रिज में कवर करके रख सकते हैं। तो यहाँ पे ओवरनाइट कंप्लीट हो गया। अब आपने यहाँ पे लेनी है शाशलिक स्टिक और हर स्टिक में चार या पाँच पीसेस जितने भी आएंगे आपने उतने लगा लेने हैं। ऊपर से थोड़ा सा इसे छोड़ देना और नीचे से भी स्टिक को थोड़ा सा छोड़ देना ताकि हम इसे पकड़ सकें या इसे इसकी जो है वो साइड चेंज कर सकें।
तो यहाँ पे मेरी शाशलिक स्टिक में टोटल चार पीसीज हैं। बाकी आपके चिकन पे डिपेंड करता है कि आपकी स्टिक में चार आते हैं, तीन आते हैं या पाँच आते हैं पीसीज, तो वो आप अपने हिसाब से सेट कर लीजिएगा। अब इसी तरह आपने सारे चिकन को शाशलिक स्टिक पे लगा के एक प्लेट में आप रख लें और उसके बाद जैसे ही ये सारे तैयार हो जाएं और फिर उसके बाद हम इसको शैलो फ्राई करना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे देखें, यहाँ पे मैं चिकन जो है वो सारा लगा चुकी हूँ। अब आपने एक फ्राई पैन लेना है, उसमें थ्री से फोर टेबल स्पून आपने ऑयल लेना है और मलाई बोटी की जितनी भी स्टिक्स होंगी वो आप फ्राई पैन में रख लें। और जैसी मीडियम फ्लेम पे एक साइड से हो जाए गोल्डन ब्राउन, आपने साथ ही इसकी साइड चेंज कर देनी है। और जैसे ही दूसरी साइड से हो जाए तो साथ ही आपने इसे निकाल लेना है, क्योंकि हमने इसे बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है। मैंने यहाँ पे मैरिनेशन टाइम ओवरनाइट दिया था तो इसलिए ये आराम से अंदर तक चिकन गल गया था। और मुझे इसे फ्राई करते हुए चार से पाँच मिनट लगे थे टोटल। अब आपने इसे कोयले का धुआं देना है क्योंकि ये सारे तैयार हो चुके हैं। और आप एक फॉइल पेपर ले लें कोयले को रखने के लिए। अगर आपके पास फॉइल पेपर नहीं है तो आप स्टील की कोई सी भी प्याली भी ले सकते हैं, उसके अंदर भी आप कोयले को रख लें गर्म करके और उसके ऊपर दो से तीन ड्रॉप ऑयल के डाल के इसे कवर कर दें। कवर आपने दो से तीन मिनट के लिए करना है और उसके बाद आप इसे सर्व कर लें। और गार्निश आप अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं, जैसे ही आपको पसंद हो। मैंने यहाँ पे सबसे पहले गोभी के पत्ते लिए, उसे नीचे रखने के बाद खीरे और टमाटर से इसकी साइड्स को कवर कर दिया और मिड में जो है वो मैंने मलाई बोटी शाशलिक स्टिक के साथ ही रख दी है, क्योंकि शाशलिक स्टिक के साथ ही इसकी अच्छी लुक आती है। अगर आप इसे उतार के रखेंगे तो लुक अच्छी नहीं आएगी। तो ये थी आज की रेसिपी, बहुत ही आसान और बहुत ही मज़े की। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करें। और अब मैं मिलूँगी आपको अपनी न्यू वीडियो में और न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।